आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Charge Particle of Charge Q Mass M यहने Circular Path of Radius R Under the Action of Force F The Equivalent Current is अब हमारे पास में यह जो Particle है वो इस Circular Motion में Move कर रहा है जिसका हमान लीजे कि Radius है हमारे पास R तो इसके पर हमारे पास कौन से Forces लगेंगे एक जो हमारे पास में F Force लग रहा है और एक हमारा अंदर के अंदर में Sentry Petal Force लगेगा Mv²R F is equal to Mv²R जहां पर यह V जो है हमारा यह वाला Velocity हो गया ठीक है तो यानि कि this implies हमें कहा ली सकते हैं कि V is equal to R into F by M whole root over अब हम लोग कहा जानते हैं हमें क्या निकाल लिए है current तो हमारा जो current क्या होता है current होता है हमारा DQ by DT या हम लोग कहा सकते हैं Q by T अब इस case में जो हमारा charge है वो हमारा Q हो गया और time period T हमारा क्या होता है T is equal to time period होता है हमारा 2 pi by omega तो हम लोग कहा लिए सकते हैं 2 pi by omega तो हमारा I क्या लिए होग है Q omega by 2 pi अब इस circular motion में हमारा V equal to क्या होता है V equal to omega R होता है this implies omega is equal to V by R तो यानि कि this implies omega is equal to root over R F by M into 1 by R तो हम लोग कह लिए सकते हैं root over F by MR अब इसकी value हमें omega की value इसमें put कर लेंगे therefore I is equal to Q by 2 pi root over F by MR जहां R इसका क्या हो जाएगा radius radius हमें इस question में small R दिया हो है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं I is equal to K Y R हम लोग को दिया हो है small R तो Q by 2 pi root over F by M small R यह होगी हमारी current की value Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर